आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question में हमसे पूछा गया है कि दिए गए ऑप्शंस में से जो पर्टिकुलर क्वेश्चन में फ्लावर के कैरेक्टरिस्टिक्स दिए हैं, इस तरह का फ्लावर हमें किस प्लांट में मिलेगा? सबसे पहले हमें दिया जाइगोमॉर्फिक। जाइगोमॉर्फिक वर्ड हम यूज़ करते हैं फ्लावर की सिमेट्री के लिए। ये जो बायलेटरल सिमेट्री रखने वाले फ्लावर्स होते हैं, उनके लिए हम टर्म यूज़ करते हैं। मतलब कि इनके सेंटर से पास करता हुआ कोई एक ऐसा वर्टिकल प्लेन है जिसके थ्रू हम इनको दो आइडेंटिकल हाफ्स में डिवाइड कर सकते हैं। इसके बाद हमें दिया है vexillary aestivation. Aestivation से हम क्या समझते हैं कि जो पेटल्स या सेपल्स हैं वो आपस में एक दूसरे की रिस्पेक्ट में किस मैनर में अरेंज्ड है। और vexillary aestivation ऐसी होती है, इसको हम पेपिलियोनेशियस aestivation भी कहते हैं, जिसमें एक पोस्टीरियर पेटल होता है। इस पोस्टीरियर पेटल को हम इसका स्टैंडर्ड पेटल बोलते हैं। इसके बाद में ये जो पोस्टीरियर पेटल है ये ओवरलैप कर रहा होता है फर्दर दो पेटल्स को, यानी दो लेटरल पेटल्स। इन पेटल्स को हम इसके विंग्स बोलते हैं। और फर्दर जो होते हैं अंदर की तरफ, यानी दो एंटीरियर पेटल्स होते हैं जो आपस में यूनाइटेड रहते हैं और कील नाम का एक स्ट्रक्चर बनाते हैं और ये एनक्लोज करते हैं स्टेमन्स और कार्पल्स को। तो इस तरह की जो vexillary aestivation है इसमें one plus two plus two के फॉर्म में हमारे पेटल्स अरेंज्ड हैं, क्योंकि लास्ट जो दो हैं वो आपस में फ्यूज्ड हैं, इसीलिए यहाँ पर हमने ब्रैकेट लगाया। इसके बाद कह रहे हैं diadelphous androecium. अब एंड्रोशियम हमें मालूम है कि फ्लावर का वो वर्ल होता है जिसमें मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होते हैं, यानी फ्लावर के स्टेमन्स प्रेजेंट होते हैं। और डायडेल्फस से हमारा क्या मतलब है कि जो स्टेमन्स होंगे वो दो बंच में या दो बंडल्स में अरेंज्ड होंगे। तो डायडेल्फल तो डायडेल्फस कंडीशन में हम जनरली देखते हैं कि नाइन प्लस वन की फॉर्म में अरेंज्ड है, यानी दस हमारे स्टेमन्स हैं और उसमें से नौ इकट्ठे एक बंच में है और एक अकेला है। इस तरह से दो ग्रुप बन रहे हैं। फिर हमें दिया है marginal placentation. Placentation से हमारा मतलब कि किस तरह से ओव्यूल्स ओवरी के अंदर प्लेसेंटा में अरेंज्ड हैं या फिर किस तरह से सीड्स फ्रूट के अंदर अरेंज्ड हैं। और marginal placentation में हम देखते हैं कि जो ओवरी होता है उसके वेंट्रल साइड पे एक सुटूर है, उसके ऊपर प्लेसेंटा एक रिज बना रहा है और इस रिज पे दो रोज में सीड्स अरेंज रहती हैं। तो ये है जो हमारे कैरेक्टरिस्टिक्स, ये हो गए हमारे फेबेसी फैमिली के कैरेक्टरिस्टिक। फेबेसी हमारी फ्लावरिंग प्लांट्स की एक डाइकोटिलेडनस प्लांट्स की फैमिली है जिसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट, इकोनॉमिकली इंपॉर्टेंट प्लांट्स होते हैं, जैसे कि पल्सेस आ जाते हैं। तो फेबेसी से बिलोंग करने वाला हमारे गिवन ऑप्शंस में से कौन सा है? पाइसम, जो कि हम पी प्लांट के लिए वर्ड यूज़ करते हैं, वो हमारा फेबेसी में आ जाता है, क्योंकि बाकी अगर देखें एलो, ये हमारा एक मेडिसिनल प्लांट है जो हमारी लिली फैमिली में यानी लिलिएसी का मेंबर है। इसमें हमें इस तरह की फ्लावर की मॉर्फोलॉजी नहीं मिलेगी। फिर ब्रिंजल और हमारे बेलाडोना, ब्रिंजल तो एडिबल हो गया और बेलाडोना मेडिसिनल प्लांट हो गया, और ये दोनों ही हमारी पटेटो फैमिली के अंदर आ जाएंगे, यानी सोलानेसी में बिलोंग करेंगे, और उसके भी फ्लावर की मॉर्फोलॉजी इस तरह से नहीं होगी, जाइगोमॉर्फिक सिमेट्री हो उसमें, एस्टिवेशन vexillary हो, diadelphous androecium हो और marginal placentation हो, ऐसा हमें फेबेसी फैमिली के अंदर मिलेगा। तो यहाँ गिवन ऑप्शंस में से करेक्ट आंसर हमारा ऑप्शन ए हो जाएगा, पाइसम या फिर पी प्लांट।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।